अस्सलामुअलैकुम। Class four math magic workbook. आज हम सीखेंगे मैथ्स का chapter six the junk seller का question number ten multiply as per example. देखिए यहाँ पर हमको एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। सिक्सटी फोर से थर्टीन को मल्टीप्लाई करना है। तो सिक्सटी फोर सिक्सटी फोर कैसे होता है? तो सिक्सटी प्लस फोर किया और थर्टीन टेन प्लस थ्री। अभी देखें यहाँ पर इस बॉक्स बन, ऐसा बॉक्स बनाना है आपको भी, और सिक्सटी और फोर, टेन और थ्री। और यहाँ पर देखें तो क्रॉस मल्टीप्लाई किया है, सिक्सटी और टेन यहाँ पर मल्टीप्लाई किया है, और ये फोर को टेन से मल्टीप्लाई किया है। सेम ऐसे ही यहाँ पर सिक्सटी को थ्री से मल्टीप्लाई किया है और फोर को थ्री से मल्टीप्लाई किया है। और जो आंसर्स आ रहे हैं वो आंसर्स को हमें फिर ऐड करना है और जो आएगा वो हमारा आंसर होगा। चलिए हम फर्स्ट वाला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमको सेवेंटी टू मल्टीप्लाई नाइनटीन दिया है। तो सेवेंटी टू, सेवेंटी टू कैसे होगा? तो सेवेंटी, यहाँ पर हम सेवेंटी टू फर्स्ट लिखेंगे, is equal to seventy plus two. Next लिखेंगे nineteen is equal to ten plus nine. अब यहाँ पर सेवन ज़ीरो सेवेंटी, यहाँ पर टू, यहाँ पर टेन और यहाँ पर नाइन। चलिए अब हम सेवेंटी को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। आपको भी ऐसे बॉक्स बनाना है अपनी बुक में और सॉल्व करना है। सेवेंटी मल्टीप्लाई टेन, सेवेंटी को टेन से मल्टीप्लाई तो किया तो कितना हो गया? सेवन हंड्रेड। अभी टू को टेन से मल्टीप्लाई करते हैं तो two multiply ten is equal to two ten ज़ा ट्वेंटी होता है। अभी सेवेंटी को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, सेवेंटी मल्टीप्लाई नाइन तो कितना हो जाएगा? सेवेंटी मल्टीप्लाई आप नाइन करोगे तो सिक्स हंड्रेड थर्टी होगा। उसके बाद टू को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो two multiply nine, two nine ज़ा एटीन। अब इस सबको हम ऐड करेंगे। See seven hundred plus six hundred thirty plus two zero twenty plus one eight eighteen.
इसको हम ऐड करते हैं तो ये जो एट है वो यहीं पर रहेगा। Three plus two five plus one six and seven plus six कितना होता है? सेवन प्लस सिक्स हम करेंगे तो सेवन के बाद यहाँ पर सिक्स नंबर्स आते हैं तो eight nine ten eleven twelve and thirteen. तो यहाँ पर हम लिखेंगे थर्टीन। Then अब यहाँ पर हम लिखेंगे हमारा answer seventy two multiply nineteen is equal to one thousand three hundred sixty eight. ये हमारा आंसर आएगा। क्लियर बेटा? आप लोग भी मेरे साथों साथ ऐसे ही अपनी वर्कबुक में सॉल्व करते जाओ तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट वाला सॉल्व करते हैं। तो अभी देखें यहाँ पर हमको दिया है six eighty five multiply twenty six. तो eighty five multiply twenty six करेंगे तो एटी फाइव कैसे होगा? Eighty five is equal to eighty plus five. Twenty six कैसे होगा? तो ट्वेंटी प्लस सिक्स। अब ये जो एटी और फाइव है इसको हम यहाँ पर लिखेंगे और ट्वेंटी जो है उसको हम यहाँ पर लिखेंगे और सिक्स को हम यहाँ पर लिखेंगे। अब हम एटी को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे। Eighty multiply twenty. Eighty multiply twenty आप करोगे तो कितना होगा? सिक्सटीन हंड्रेड। यहाँ पर हम सिक्सटीन हंड्रेड लिखेंगे। अभी फाइव को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करोगे, फाइव को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना होगा? Five multiply twenty, twenty five ज़ा हंड्रेड होता है। अब यहाँ पर एटी और सिक्स है तो यहाँ पर एटी को सिक्स से मल्टीप्लाई करो तो हो जाता है फोर एटी। आप ऐसे इजीली मैं यहाँ पर बता रही हूँ, आप लोग अपनी वर्क वर्कबुक में ऐसे ही रफ वर्क नहीं करना, यानी मल्टीप्लाई वाला काम जो है वो अलग पेज पर करोगे। मैं जस्ट आप लोगों को समझाने के लिए बता रही हूँ कि आप एटी मल्टीप्लाई सिक्स तो सिक्स ज़ीरो ज़ीरो और सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, तो हो गया फोर्टी एट, फोर एटी। यहाँ पर हमने एटी को सिक्स से मल्टीप्लाई किया तो फोर हंड्रेड एटी आया, बराबर। यहाँ पर आप ऐसे ही करोगे। अभी फाइव को सिक्स से मल्टीप्लाई करना है तो five multiply six, five six ज़ा थर्टी। चलिए अब हम इसको ऐड करेंगे।
First one thousand six hundred plus four hundred eighty plus hundred plus three zero thirty. बेटा, ये जब नंबर्स लिखो तो ख़ास ध्यान रखना, वंस वाला कॉलम, टेंस वाला कॉलम, हंड्रेड्स वाला कॉलम, थाउजेंड्स वाला कॉलम। अगर आपने नंबर आगे पीछे लिख दिए तो आपको ऐड या सब्ट्रैक्ट जो भी करना होता है उसमें दिक्कत होती है। तो ये जो नंबर्स जब लिखो उस वक्त ख़ास ध्यान रखो कि वंस वाले कॉलम में सारे नंबर्स वंस के नीचे ही आना चाहिए, टेंस वाले कॉलम के सारे नंबर्स एक के नीचे एक ही आने चाहिए, ऐसे ही हंड्रेड्स वाले कॉलम भी सही से आने चाहिए, तो ही आप अच्छे से ऐड कर पाओगे। चलिए देखिए यहाँ पर वंस वाले कॉलम में सारे ज़ीरो हैं, यहाँ पर हम ज़ीरो रखेंगे। अभी यहाँ पर हमको एट में थ्री ऐड करना है, एट में थ्री ऐड करें तो eight, nine, ten, eleven, eleven का वन यहाँ पर रखेंगे और वन इधर कैरी करेंगे। अब देखिए सिक्स, फोर, वन और ये वन, तो सिक्स में फोर को ऐड करेंगे तो कितना होगा, six, seven, eight, nine, ten, उसमें वन ऐड करेंगे तो इलेवन और ये वन ऐड करेंगे तो ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का टू यहाँ पर रखेंगे और वन इधर कैरी करेंगे। वन प्लस वन कितना होता है, टू होता है, तो हमारा आंसर आया है two thousand two hundred ten. अभी हम इसको यहाँ पर लिखेंगे eighty five multiply twenty six is equal to two thousand two hundred ten. समझ आया बेटा? आप लोग बाकी जो सम्स है वो एज अ होमवर्क कंप्लीट करोगे। Thank you for watching. जज़ाकल्लाह।